हलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुनीता गोयर जाय का कॉर्णर में आपका स्वागत है आज हम बना रहे हैं जाय के दाठ चटपटी इंडियन स्टाइल मैकरोनी तो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है आपके घर कोई महमान आने वाले है पार्टी है या फिर ब्रेकफास्ट म बनेगी तो चलिए हम स्टाइट करते हैं आज हम बना रहे हैं इंडियन स्टाइल मैकरोनी जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है तो उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहां मैंने लिया है पैन आप नौन स्टिक ले सकते हैं और उसमें मैंने दो चम्मच ऑल डा अब डाल रही हुँ एक चम्मच जीर और उसके बाद हमें अडिक लिया है इसको मैंने ना चॉप कर लिया है इसको बाद मैंने लिए पहरें आप यह मेरे पास फाईन चॉप्ट जो है हरी मिर्च है जो की मैं सब्सक्त कर रहे हूं इसको हलका सादे करेंगें खोंगे और य मेरे पास है दो बारिक कटी हुई शिमला मिर्च और दो बारिक कटे हुई टमाटर हमने जो प्यास है वो हलका सा सौते कर लिया है अब हमें जो इसमें एड करना है तो मेरे पास जो ये बारिक कटा हुई टमाटर है वो इसमें एड कर दिया है उसके बाद हमें एड करना है बा है थोड़ी सी खड़ी रखनी है। यह ने सभी चीजों को अच्छे से सौधी कर लिया है और यह मेरे पास प्रेशEl Кол सह भी है गाजर है अब को अपन मैं उस्टिकां इसमे घ्रिद करते हैं अने मैं भी सीजों में बताया है कि चछी थे paprikां कीषया तुमे हां तर pay, टनेदेन ज़िल्दार रहे हैं, तो यहां मेरे पास थोड़ा साहिए, है तो यहां मैं अदरा है, मैं औरेगेनो तो यहां मैं एक चम्मज जो है औरेगेनो भी एड़ कर रही हूँ और यह मेरे पास है चार जो है मैंने टमाटर लिये हैं और उनका मैंने पेस्ट बना दिया है वो भी हम इसमें एड़ कर देंगे और लगभग इसको टू मिनट्स अच्छे से चलाएंगे जो ग्रेवी है हमारी बहुत अच्छे से पक गई है अब हम इसमें करेंगे आजो है स्वात के अनुसार नमक और आदा चम्मज गराम मसाला यह मैंने नमक और गराम मसाला एड़ कर दिया है अब मैं लगभग दो से तीन चम्मज जो है टमेटो केचप है वो इसमें एड़ कर रही हो यह ऑप्शनल है अगर आप एड़ करना चाहें तो ठीक है अधर वाइस आप स्किप भी कर सकते हैं बड़ थोड़ा सा मीठा पन है वो हमारे खटे पन को है दबा देता है तो यह मैंने दो चम्मज जो है इसमें टमेटो जो सॉस है वो एड़ कर दिया है यह हमने ओल रड़ी जो है बॉयल हमने मैकरोनी ली है तो यह मैंने इसको पहले से उबाल लिया है इसको जो उबालने का तरीका है वो यह है कि आप एक और लगबग 2-3 मिनट्स तक आप इसको उबलने दीजे उसके बाद आप एक मैकरोनी निकालिए और अपनी हाथों से इस तरीके से प्रेस कर लीजे और जो है ठंडे पानी उसे एक बार धो लीजे और हल्का सा उस पे ऐल लगा दीजे तो बस हमारी जो मैकरोनी है वो रेडी हो जाएगी ये देखे कितने खिली खिली जो हमारी मैकरोनी है वो रेडी हुई है अब हम इसको जो हमारी ग्रेवी बनके रेडी हुई है उसमें एड करेंगे यह देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो कितने अच्छे से बनके रेडी हो गई है अब हम इसमें मैकरोनी एड़ कर देंगे और इनको अच्छे से मिला देंगे यह देखिए मैकरोनी से मिला दी धै गरेवी इन करड़ से अब अब एड़ रहे हूँ थोड़ा सा धनिया技 रोगा धनिया जो पता है यह इंडियान स्टाइल है धनिया जो भी सेंगर होना कर संब में बईस्य बिस इधर गड़ा हमारो से स्टीग से गरम करे मैं यह हमारी इंडियन स्टाइल मैकरोनी है बिलकुल रैडी हो गई है कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है कितना अच्छा कलर है यह बच्चों की फेवरेट है और आप इसको पार्टी में बनाईए किटी में बनाईए यह बहुत जल्दी बन जाती है और सभी को बहुत जिससे कि आपको मेरे आने वाली रैसेपी के नोटिफिकेशन जल्दी से मिलते रहें तो मिलते हैं एक नई रैसेपी के साथ बाई टेक केर